नमस्कार दोस्तों, दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं Civil engineering support. दोस्तों, आमतौर पे रोज़ाना एक वीडियो हाउस कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड मैं अपने चैनल पे डालता हूं। दोस्तों, आज का वीडियो होने वाला है कि हम अपने घर में बन रहे सीढ़ी की लागत को किस तरह से कम कर सकते हैं। दोस्तों, मेरा ज़्यादातर ध्यान हाउस कंस्ट्रक्शन में होने वाले खर्चे को किस तरह से हम कटौती कर सकते हैं, कम खर्चे में हम अच्छा घर बनवा सकते हैं, इसी पे मेरा ज़्यादा फोकस रहता है। तो आज मैं आपको इस छोटे से वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं कि आप अगर अपने लिए घर बनवा रहे हैं तो सीढ़ी में कितने एमएम का रॉड देना सही रहेगा। दोस्तों, लाइफ में एक ही बार घर बनाया जाता है तो इसे हम मजबूत भी बनाना है और साथ ही साथ फालतू फिजूल खर्ची से भी बचना है। दोस्तों, जो पैसे हम लोग सीढ़ी बनाने में अगर कुछ भी पैसा हम लोगों का बचता है तो उसको हम लोग सीढ़ी के ऊपर रेलिंग लगाने में खर्च कर सकते हैं, जो कि घर को बहुत ही ज़्यादा आकर्षक बना देगा। दोस्तों, आप ये सेंटरिंग देख लीजिए, सेंटरिंग किस तरह से करते हैं इस पे मेरा एक स्पेशल वीडियो है, अगर उसे आपने नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल पर जाकर के देख सकते हैं। और हाउस कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड जितने भी वीडियोज हैं, अगर आप चाहते हैं कि सीढ़ी बनाना स्टेप बाय स्टेप आप सीखें तो आप हमारे चैनल पर जाकर के भी सीख सकते हैं। ये जो आप ट्रेड देख रहे हैं, राइज देख रहे हैं, इसकी विड्थ कितनी हो, हाइट कितनी हो, लैंडिंग कितना फीट पे देना है, आपको फ्लाई कितना रखने हैं, हर चीज़ की जानकारी ऑलरेडी मैंने अपने चैनल पे अपलोड कर दी है। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि सरिये का मोटाई कितनी होनी चाहिए हमारे सीढ़ी के लिए। सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि सीढ़ी का इस्तेमाल हम लोग किस चीज़ के लिए करते हैं। दोस्तों, जिस तरह से बीम होते हैं, कॉलम होते हैं, तो उनको जो है वो स्ट्रक्चर को संभाल के रखना होता है, लेकिन सीढ़ी का ऐसा कुछ भी नहीं है। ये सिर्फ उस पे चलने वाले इंसान का वजन ही उठाते हैं, जो कि मामूली होता है, बहुत ही कम होता है। अगर आप देखेंगे दोस्तों, ये यहाँ पे सीढ़ी बनाया जा रहा है और इसमें 10 एम एम का सरिया इस्तेमाल किया जा रहा है। आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि क्या ये सही है, गलत है, या फिर इससे ज़्यादा यानी कि 12 एम एम का सरिया आपको देने चाहिए। आप अपना मत कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा, लेकिन मेरा मत भी सुन लीजिए। सीढ़ी बनवाने के लिए जो 10 एम एम का सरिया रहता है, मेन बार हम लोग इसको दे सकते हैं। 10 एम एम का सरिये से बना हुआ सीढ़ी कहीं से भी कोई कमज़ोर नहीं होता है और बहुत ही अच्छा होता है। बहुत से लोगों को देखा जाता है सीढ़ी में भी 12 एम एम सरिये का इस्तेमाल करते हैं, जो कि मुझे नहीं लगता है कहीं से भी सही है। दोस्तों, आप लगाने के लिए 16 एम एम का भी लगा सकते हैं, चूँकि आपका घर है, आप कुछ भी कर सकते हैं। चूँकि इस पे अगर लोड बियरिंग नहीं है, आप देखेंगे कि इसमें चलने वाले दो चार पाँच लोग ही एक बार में सीढ़ी पे रहते हैं और उसके वजन को संभालने के लिए ये हमारा जो 10 एम एम का सरिया है देन इनफ है, बहुत ज़्यादा काफ़ी है दोस्तों। फालतू में सरिया दे करके, मोटा सरिया दे करके आप तो एक तो क्या करेंगे कि स्लैब को बहुत ज़्यादा भारी कर देंगे। स्लैब अगर भारी हो गया तो वो ऑटोमेटिकली कमज़ोर हो जाता है, इसलिए लाइट रखिए और वो हल्का रहेगा, वो ज़्यादा दिन तक टिकेगा भी और उसमें क्रैक्स वगैरह भी नहीं आएंगी और साथ ही साथ आपका पैसा भी बचेगा, जिस पैसे को आप घर के दूसरे हिस्से में, दूसरे कोने में खर्च कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं मेरी बात को आप समझे होंगे। तो एक लाइक दीजिए। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।